Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे class 3 maths Arihant workbook का chapter 9 how many times का Part 3। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैंने आपको पार्ट 1 और पार्ट 2 बता दिया था, तो आज उससे आगे बताऊंगी। तो आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए 10 नंबर है कि फाइंड द प्रोडक्ट। अब यहाँ पर आपको प्रोडक्ट को फाइंड करना है, ठीक है। जैसे 1 नंबर में है 3 मल्टीप्लाई 6, तो कितना होगा, 3 को मल्टीप्लाई 6 से करेंगे, यानी कि इसके लिए आपको टेबल आना चाहिए पूरा आपको 2 से 20 तक, ठीक है, तभी आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो 3 को मल्टीप्लाई करेंगे 6 से तो कितना आएगा, 18। 2 नंबर में है 4 मल्टीप्लाई 8 तो 32, 7 मल्टीप्लाई 6 42, 9 मल्टीप्लाई 3 27, 8 मल्टीप्लाई 5 तो 40, 5 मल्टीप्लाई 9 तो 45, 6 को मल्टीप्लाई करेंगे 8 से तो 48, 4 मल्टीप्लाई 9 54, 2 मल्टीप्लाई 6 12, 3 मल्टीप्लाई 7 तो 21, ठीक है। इसके बाद है look at the patterns and complete the blanks. अब पैटर्न को आपको देखना है अच्छे से और इसे कंप्लीट करना है, जो खाली जगह है उसे। 4, उसके बाद क्या आएगा 8, फिर 12, उसके बाद क्या आएगा 16, 20, 24, 28, यानी कि ये 4 का टेबल आपको कंप्लीट कर देना है, ठीक है। अब 3 है और यहाँ पर 9 दिया गया है तो बीच में क्या आएगा, 6 होगा, ठीक है। 9 के बाद 12, 15, 18, 3 का टेबल कंप्लीट कर देना है। 9 के बाद 18, 27 और यहाँ पे 36 दिया गया है, 45, 54, ठीक है, यानी कि 9 का टेबल आपको यहाँ तक बना लेना है। इसके बाद है 10, 10 के बाद 20, 30, 40, 50, 60। 9 के, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका बैकवर्ड काउंटिंग है, ठीक है। आपको जैसे यहाँ पर 90 है तो 90 से पहले क्या आएगा, 80, 80 से पहले 70, 70 से पहले 60, 60 से पहले 50 और 50 से पहले 40। तो इस तरह से बनाना है। अब 7 का देखिए, 7 के बाद 14 आया है, 14 के बाद 21 आएगा, उसके बाद 28, फिर 35, फिर 42, ठीक है। इस तरीके से आपको कंप्लीट कर देना है pattern. Complete the following multiplication tree, one has been done for you. अब यहाँ पर जो ये ट्री दिया गया है मल्टीप्लिकेशन ट्री, इसे आपको कंप्लीट करना है, ठीक है।
तो जैसे आप एक ट्री देख सकते हैं, अब यहाँ पर जो है देखिए ट्वेल्व है। अब ट्वेल्व को हम किस, कितने से कितने को हम मल्टीप्लाई करेंगे जो ट्वेल्व आएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दिया गया है टू को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से तो कितना आएगा ट्वेल्व। सिक्स को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी ट्वेल्व आएगा। अब यहाँ पर ट्वेल्व को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व आएगा, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व आएगा, और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से तो भी ट्वेल्व आएगा, यानी कि आपको ट्वेल्व ही लाना है। अब इसी तरीके से ये वाला बनाना है। अब एट दिया गया है यहाँ पर, तो टू को मल्टीप्लाई फोर से करेंगे तो एट आएगा, फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट आएगा, एट को मल्टीप्लाई करेंगे वन से तो एट आएगा। अब ट्वेंटी के लिए तो टू को मल्टीप्लाई टेन से करेंगे तो ट्वेंटी आएगा, या टेन को मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो ट्वेंटी आएगा, या फोर को फोर को हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी आएगा, या फाइव को मल्टीप्लाई फोर से करेंगे तो ट्वेंटी आएगा, ठीक है। उसके बाद है थर्टी टू, तो टू को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे थर्टी थर्टी टू आएगा, सिक्सटीन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी टू आएगा। उसके बाद है एट को मल्टीप्लाई फोर से करेंगे तो थर्टी टू, और फोर को मल्टीप्लाई एट से करेंगे तो भी थर्टी टू आएगा। अब थर्टी टू को मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो थर्टी टू आएगा, ठीक है। इस तरह से बनाना है। अब फोर्टी एट के लिए, ठीक है, तो देखिए फोर्टी एट के लिए क्या करेंगे, सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे एट से तो फोर्टी एट आएगा, या एट को सिक्स सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी फोर्टी एट आएगा। उसके बाद उसके बाद आप देखिए फोर को मल्टीप्लाई ट्वेल्व से करेंगे फोर्टी एट, ट्वेल्व को मल्टीप्लाई फोर से करेंगे तो फोर्टी एट, टू को मल्टीप्लाई ट्वेंटी फोर से करेंगे तो फोर्टी एट आएगा, और ट्वेंटी फोर को मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो भी तो भी फोर्टी एट आएगा, ठीक है। इसके बाद है आपका थर्टी फाइव, तो सेवन को फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो थर्टी फाइव आएगा, या फाइव को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी थर्टी फाइव आएगा, और थर्टी फाइव को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी फाइव आएगा। अब सिक्सटी है तो देखिए टू को थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी आएगा, थर्टी को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी सिक्सटी आएगा, ठीक है। अब ट्वेल्व को मल्टीप्लाई फाइव से करेंगे तो सिक्सटी आएगा, फाइव को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी सिक्सटी आएगा, फिफ्टीन को हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी सिक्सटी आएगा, और फोर को मल्टीप्लाई फिफ्टीन से करेंगे तो भी सिक्सटी आएगा, सिक्सटी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी आएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको ये वाला जो ट्री है ना उसे आपको कंप्लीट कर लेना है। बस आपको ये जो नंबर है ये वाला नंबर आपको पूरा करना है, आपको मल्टीप्लाई करके इतना नंबर लाना है। तो इस तरीके का जो भी क्वेश्चन आएगा आप इसे इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, ये जो क्वेश्चन है उस, उसका आंसर देना है, ठीक है।
तो देखिए नंबर वन क्वेश्चन है, a bouquet has nine flowers. एक बुकेट में कितने हैं? नाइन फ्लावर्स हैं। How many flowers will be use to make fourteen such bouquet. अब कितने फ्लावर्स का यूज़ पड़ेगा इसी तरह का फोर्टीन बुकेट्स बनाने के लिए? तो फोर्टीन को हम मल्टीप्लाई कर देंगे नाइन से, ठीक है। फोर्टीन को नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि एक बुकेट में कितने हैं? नाइन फ्लावर्स हैं। तो नाइन को तो कितना होगा? One twenty six flowers, one twenty six flower हो जाएगा। इसलिए one twenty six flowers needed to make fourteen bouquets, यानी कि आ, आ, कितने फ्लावर्स चाहिए? वन ट्वेंटी सिक्स फ्लावर्स चाहिए फोर्टीन बुकेट के लिए। इसके बाद सेकंड नंबर में है, a notebook has twenty two pages. एक नोटबुक में ट्वेंटी टू पेजेस हैं। How many pages are there in nine such books. अब कितने पेजेस होंगे इसी तरह के नाइन बुक्स में, ठीक है। तो ट्वेंटी टू, एक बुक में कितने हैं? ट्वेंटी टू पेजेस हैं। तो ट्वेंटी टू को हम मल्टीप्लाई कर देंगे नाइन से, यानी कि वन हंड्रेड नाइन्टी एट पेजेस। इसलिए nine books have one hundred ninety eight pages. A row in a garden has seventeen rose plants. तो देखिए एक गार्डन में एक रो में सेवनटीन रोज प्लांट्स हैं, ठीक है। How many plants are there in ten such rows. अब देखिए बताना है यहाँ पर कि इसी तरह के अगर टेन रोज होंगे तो उसमें कितने प्लांट्स आ जाएंगे, ठीक है, कितने प्लांट्स होंगे। तो देखिए सेवनटीन, ठीक है, सेवनटीन को मल्टीप्लाई कर देंगे टेन से, क्योंकि टेन रॉ का निकालना है कि उसमें कितने प्लांट्स आएंगे, ठीक है। तो सेवनटीन को मल्टीप्लाई टेन से कर देंगे, यानी कि वन हंड्रेड सेवेंटी प्लांट्स। इसलिए one hundred seventy rose plants are there in ten rows. तो वन हंड्रेड सेवेंटी रोज़ प्लांट्स आएंगे टेन रोज़ में, ठीक है। इसके बाद है a dozen has twelve things. एक डज़न में कितने होते हैं? ट्वेल्व थिंग्स होते हैं। कोई भी चीज़ें अगर आप लेते हैं तो ट्वेल्व होते हैं। Rehan bought five dozens of eggs. Rehan ने फाइव डजन्स एग खरीदे। How many eggs did he buy. तो उसने कितने एग्स खरीदे, ठीक है। तो देखिए ट्वेल्व को मल्टीप्लाई कर देंगे हम फाइव से, क्योंकि उसने फाइव डज़न एग्स खरीदा, ठीक है। और एक डज़न में कितने कितने होते हैं? कोई भी चीज़ें अगर आप लेते हैं तो कितने होते हैं? One dozen is equal to कितना होगा? ट्वेल्व, ठीक है। तो इसे हम मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्सटी से, सिक्सटी एक्स हो जाएंगे, ठीक है। इसलिए ही ही बाय सिक्सटी एक्स, उसने कितना खरीदा? सिक्सटी एक्स खरीदा, फाइव डज़न खरीदा, यानी कि उसने सिक्सटी एक्स खरीदा।
Arun bought sixteen boxes of chocolates. Arun ने सिक्सटीन बॉक्सेस चॉकलेट खरीदे। One box has five chocolates. एक बॉक्स में फाइव चॉकलेट्स हैं। How many chocolates did Arun buy? Arun ने कितने चॉकलेट्स खरीदे? तो सिक्सटीन को मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव से, ठीक है, सिक्सटीन बॉक्सेस ऑफ चॉकलेट्स, क्योंकि उसने सिक्सटीन बॉक्सेस चॉकलेट के खरीदे, ठीक है। और एक बॉक्स में कितने चॉकलेट्स हैं? फाइव चॉकलेट्स हैं, ठीक है। तो सिक्सटीन को फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि एटी चॉकलेट्स, ठीक है। अरुण बाय एटी चॉकलेट्स, उसने एटी चॉकलेट्स खरीदा। मल्टीप्लाई यूजिंग बॉक्स मेथड। अब यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई करना है बॉक्स मेथड के द्वारा, ठीक है, बॉक्स मेथड का यूज़ करके। One has been done for you, तो एक तो यहाँ पर दिया गया है, समझाया गया है, उसी तरीके से आपको बनाना है। Number one, forty four multiply two, forty four multiply two है तो फोर्टी हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है, और फोर हम यहाँ पर करेंगे, ठीक है। इसे आपको ब्रेक करना है थोड़ा, यानी कि आप इसे बना सकते हैं, बॉक्स मेथड से बनाना है इसे। जैसे फोर्टी है और यहाँ पर फोर लिखेंगे। अब यहाँ पर टू और यहाँ यहाँ पर बाहर में हम टू लिखेंगे, ठीक है। तो टू मल्टीप्लाई फोर और two multiply two multiply forty लिखेंगे और यहाँ पर टू मल्टीप्लाई फोर, ये जो ऊपर में लिखे हैं वो हम यहाँ पर भी लिखेंगे और ये जो ऊपर लिखे हैं उसे यहाँ पर टू को हम मल्टीप्लाई कर देंगे इस नंबर से। तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, एट्टी और यहाँ पर एट, एट्टी प्लस एट यानी कि एट्टी एट, ठीक है। फोर्टी फोर मल्टीप्लाई टू कितना होगा, एटी एट। इसी तरीके से इसे भी बनाना है। फिफ्टी सिक्स मल्टीप्लाई थ्री है तो फिफ्टी को हम यहाँ पर फिफ्टी लिखेंगे और यहाँ पर सिक्स लिखेंगे। पहले आपको ये वाला नंबर लिखना है, ठीक है, यहाँ पर ये वाला नंबर यहाँ पर लिखना है। इस नंबर को भी आपको ब्रेक करना है। फिफ्टी सिक्स है तो फिफ्टी फाइव प्लस वन तो हम नहीं ले सकते, ठीक है, यानी कि हम फिफ्टी लेंगे, राउंड फिगर में फिफ्टी लेंगे। उसके बाद जो ये सिक्स नंबर बच जाएगा, सिक्स को हम इधर लेंगे, फिफ्टी सिक्स, ठीक है। उसके बाद जो ये थ्री है तो थ्री को हम यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ बाहर में। उसके बाद इस नंबर से हमें थ्री जो है तो थ्री को हमें मल्टीप्लाई करना है, थ्री मल्टीप्लाई और ये वाला जो नंबर हमने ऊपर लिखा तो थ्री को मल्टीप्लाई फिफ्टी से करेंगे, फिर थ्री को मल्टीप्लाई सिक्स से करेंगे। अब दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो three multiply fifty is equal to कितना होगा, वन फिफ्टी, और three multiply six is equal to eighteen, ठीक है। अब वन फिफ्टी और एटीन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना होगा, यहाँ पर लिखेंगे, उसके बाद वन सिक्सटी एट, दोनों को ऐड करेंगे तो वन सिक्सटी एट होगा, यानी कि फिफ्टी सिक्स मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, वन सिक्सटी एट, ठीक है।
इसी तरीके से इसे भी बनाना है। तो सिक्सटी फोर मल्टीप्लाई फोर है तो फोर को हम यहाँ लिखेंगे और सिक्सटी प्लस सिक्सटी और यहाँ पर फोर, ठीक है, इस तरह तरह से लिखना है। तो देखिए फोर को मल्टीप्लाई सिक्स से कर देंगे, फिर ये यही फोर को मल्टीप्लाई हम फोर से कर देंगे। तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो टू फोर्टी और यहाँ पे सिक्सटीन। अब दोनों को ऐड करेंगे तो इतना आएगा, उसके बाद टू फिफ्टी सिक्स आएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए ये वाला है सेवेंटी टू मल्टीप्लाई सिक्स, तो सेवेंटी टू यहाँ पर लिखेंगे और यहाँ पर सिक्स, सिक्स को मल्टीप्लाई सेवेंटी से और सिक्स को टू से, फोर ट्वेंटी और इधर twelve, four twenty plus twelve तो four thirty two. Seventy two multiply six is equal to कितना होगा, फोर थर्टी टू, ठीक है। उसके बाद है मल्टीप्लाई यूजिंग बॉक्स मेथड। अब यहाँ पर बॉक्स मेथड के आ, का यूज़ करके आपको मल्टीप्लाई करना है। One has been done for you. Sixteen multiply twenty two, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये थोड़ा सा हार्ड है उससे, तो सिक्सटीन यहाँ पर जैसे है, यहाँ पर टेन और सिक्स, ये वाला नंबर आ गया टेन और सिक्स, यहाँ पर सिक्सटीन, ठीक है। अब इस साइड से आपको ये वाला नंबर जिस तरह से आपने ब्रेक करके इधर लिखा है उसी तरीके से इधर लिखना है। ट्वेंटी टू को ट्वेंटी और टू इधर लिख देंगे इस बॉक्स में, ठीक है। अब यहाँ पर ट्वेंटी मल्टीप्लाई टेन हो जाएगा, ये वाला नंबर, ये वाला नंबर और ये वाला नंबर दोनों यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ट्वेंटी और टेन। उसके बाद यहाँ पे ट्वेंटी ये नंबर और ये नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी मल्टीप्लाई सिक्स, ठीक है, तो कितना होगा टू हंड्रेड और वन हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर टू मल्टीप्लाई टेन, अब ये वाला जो नंबर है इस नंबर से इस नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे, टू मल्टीप्लाई टेन ट्वेंटी और टू मल्टीप्लाई सिक्स, तो कितना होगा ट्वेल्व। अब टोटल करेंगे तो टोटल टू हंड्रेड यहाँ पर वन हंड्रेड ट्वेंटी, ट्वेंटी और यहाँ पर ट्वेल्व, थ्री हंड्रेड फिफ्टी टू, ठीक है, ये टोटल निकल गया आपका। अब इसी तरीके से इसे बनाना है, ट्वेंटी थ्री और सेवनटीन है, ठीक है। तो ट्वेंटी थ्री तो पहले हम यहाँ पे ट्वेंटी और थ्री लिखेंगे, अब सेवनटीन के लिए यहाँ पर टेन और यहाँ पर सेवन लिखेंगे। अब इस दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी और टेन, फिर इस नंबर इस नंबर को टेन और थ्री थर्टी। अब इस नंबर को इस नंबर को seven multiply twenty, seven multiply three, तो कितना होगा मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फोर्टी और यहाँ पर ट्वेंटी वन। अब इधर टोटल करेंगे टू हंड्रेड थर्टी और उसके बाद वन हंड्रेड फोर्टी और twenty one, three hundred ninety one.
ठीक है, उसके बाद है फिफ्टी सिक्स मल्टीप्लाई इलेवन, तो फिफ्टी और इधर सिक्स, इधर टेन और इधर वन, इलेवन, तो यहाँ पर टेन और फिफ्टी, फाइव हंड्रेड और टेन को सिक्स सिक्स से करेंगे मल्टीप्लाई तो सिक्सटी। अब वन को फाइव फिफ्टी से तो फिफ्टी, वन को सिक्स से तो सिक्स। अब टोटल कर देंगे फाइव हंड्रेड और सिक्सटी, फिफ्टी और सिक्स, सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन। ठीक है, उसके बाद है सेवेंटी टू और ट्वेल्व, तो सेवेंटी और इधर टू, इधर टेन और इधर टू, तो टेन और सेवेंटी को मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन हंड्रेड, टेन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी। अब टू को सेवेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन हंड्रेड फोर्टी, टू को मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो फोर। अब यहाँ पे टोटल लिखेंगे तो सेवन हंड्रेड, वन हंड्रेड फोर्टी, इसके बाद ट्वेंटी और फोर, एट हंड्रेड सिक्सटी फोर। ठीक है, तो इसी तरीके से इसे बना लेना है। Multiplication facts, fill in the boxes, one has been done for you. अब यहाँ पर इसे आपको फिल करना है। ठीक है, ये बॉक्स है, तो देखिए जैसे यहाँ पर नंबर दिया गया है, नंबर्स है, मल्टीप्लिकेशन फैक्ट्स है, नंबर और मल्टीप्लिकेशन फैक्ट्स। फोर्टी एट है तो six multiply eight, eight multiply six. अब थर्टी सिक्स तो फोर मल्टीप्लाई नाइन और नाइन मल्टीप्लाई फोर। इस तरह से आप ये फैक्ट है, आप इससे जो है ना फोर को चाहे मल्टीप्लाई, आप फोर से नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे तो भी थर्टी सिक्स आएगा, या नाइन को मल्टीप्लाई फोर से करेंगे तो भी थर्टी सिक्स आएगा। इसी तरह से सेवेंटी टू, एट मल्टीप्लाई नाइन और नाइन मल्टीप्लाई एट। फिफ्टी सिक्स के लिए सेवन मल्टीप्लाई एट और एट एट मल्टीप्लाई सेवन। इसके बाद नाइन्टी के लिए नाइन मल्टीप्लाई टेन और टेन मल्टीप्लाई नाइन, नाइन्टी हो जाएगा। इसके बाद सिक्सटी फाइव के लिए फाइव मल्टीप्लाई थर्टीन और थर्टीन मल्टीप्लाई फाइव यानी कि सिक्सटी फाइव। ठीक है, fill in the blanks. Seven hundred ninety one multiply zero, तो क्या होगा, जीरो को हम कभी भी किसी से भी मल्टीप्लाई अगर करेंगे तो वो जीरो ही आएगा। ठीक है, टू नंबर में है seventeen multiply three is equal to three multiply seventeen. ठीक है, यहाँ पर इस तरह से बनाना है। Forty seven multiply twenty three is equal to twenty three multiply forty seven. अब seventeen plus seventeen, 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 four times seventeen है is equal to seventeen multiply four. ठीक है, इसके बाद है complete the table by writing missing numbers. अब यहाँ पर आपको मिसिंग नंबर को लिख के इस टेबल को कंप्लीट करना है। नंबर है इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, ठीक है, एक्स बाय। अब यहाँ पर जैसे दिया गया है नंबर है, जैसे वन नंबर वन टू थ्री फोर, तो वन में देखिए यहाँ पर इलेवन है, ठीक है। तो इसी तरह से इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन दिया हुआ है। अब टू नंबर में यहाँ पर क्या होगा, जैसे यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स दिया गया है, नंबर एक दिया गया है, बताया गया है आपको। अब जो मिसिंग नंबर है उसे लिखना है आपको। तो ट्वेंटी सिक्स से पहले क्या आएगा, ट्वेंटी सिक्स से पहले ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर से पहले ट्वेंटी टू, ठीक है, और उसके बाद ट्वेंटी एट, यानी कि यहाँ पर टू टू का गैपिंग लेके आपको नंबर लिखना है। जैसे टू है तो ट्वेंटी टू, टू का गैपिंग लेंगे, टू यानी ऐड करेंगे तो ट्वेंटी फोर होगा, फिर टू ऐड करेंगे ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी एट, ठीक है। अब थ्री का आपको थ्री ऐड करते जाना है। यहाँ थर्टी सिक्स दिया हुआ है तो थर्टी सिक्स से पहले क्या आएगा, थर्टी थ्री, थर्टी नाइन आएगा, उसके बाद forty two, three three add करते जाना है। फोर में forty four, forty eight, fifty two और फिफ्टी सिक्स, ठीक है। उसके बाद है सिक्स में तो sixty six, seventy two, seventy eight, eighty four, seven में तो seventy seven, eighty four, ninety one, ninety eight, eight में eighty eight, ninety six, eight, one hundred four और one hundred twelve, nine nine में है ninety nine, one hundred eight, one hundred seventeen, one hundred twenty six, ten में one hundred ten, one hundred twenty, one hundred thirty, one hundred forty. तो इसी तरीके से आपको जितना भी यहाँ नंबर दिया गया है उतना ही आपको ऐड करते जाना है, खुद आपका निकल जाएगा। तो आपका workbook कंप्लीट हो चुका है, आपका पार्ट वन भी बन चुका है, पार्ट टू भी और पार्ट थ्री भी, सारा पार्ट मैंने बना दिया है, ठीक है। तो आपका चैप्टर workbook कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आपको जहाँ कहीं भी समझने में परेशानी हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो आप मन लगा के पढ़िए, ये जितना भी मैंने बताया इसे अच्छे से रिवीजन कीजिए। तो मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.